तो स्वागत है आप सभी का gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर नंबर फाइव है, जिसका नाम है Hijrat, इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का टोटल सोल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि इस चैप्टर के सारे Objective और सारे Subjective क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। तो अगर आप लोग ये चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जब आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे ना तो जितना भी क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कराने वाली हूँ सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। तो इसके पहले वाले वीडियो में एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई हूँ, ज़रूर पढ़ लीजिएगा Hijrat नाम का चैप्टर। इस चैप्टर के राइटर है अहमद जमाल पाशा। चैप्टर के साथ साथ राइटर का नाम याद रखना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में पूछ देता है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। But before begin the video let me remind you that if you are new here on my channel please don't forget to subscribe and hit the bell icon. उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर देना है और शेयर कर देना है, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। So without any delay let's go to start.
सबसे पहले मारूज़ी सवालात यानी कि Objective क्वेश्चन और उसके बाद से मैं आप लोग को Subjective क्वेश्चन कराऊंगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न है Objective सवाल कि Hijrat का ताल्लुक किस सिन्फ़ अदब से है। Hijrat जो है ना, Hijrat नाम का चैप्टर, इसका ताल्लुक किस सिन्फ़ से है? तो आप लोगों को मैं बताई थी, चैप्टर पढ़ा रही थी तो कि Hijrat नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, इंशाइया है, यानी कि option number A is the right answer. जवाब में इंशाइया लिखा हुआ भी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल कि Hijrat किसका इंशाइया है? तो Hijrat किसके द्वारा लिखा गया है? अहमद जमाल पाशा के द्वारा लिखा गया है। Option number C is the right answer. इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ज़रूरी है कि आप लोग चैप्टर पढ़ लें और तब क्वेश्चन आंसर करें तो माइंड में सारा क्वेश्चन फिट होते चल आ जाएगा, ठीक है। तीसरा सवाल, बंजारों को और किस नाम से किस नाम से जाना जाता है? तो खाना बदोश, ये भी मैं आप लोगों को बताई थी। बंजारों को खाना बदोश भी कहते हैं और यहाँ तक कि घुमक्कड़ भी कहते हैं क्योंकि ये हमेशा घूमते रहते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन कि Hijrat के मुसन्निफ़ हैं, Hijrat नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ राइटर वो है अहमद जमाल पाशा। अगर क्वेश्चन पूछे कि Hijrat इंशाइया के इंशाइया निगार कौन है तो भी अहमद जमाल पाशा ही होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question on the screen है कि जन्नत से हुक्म सफ़र किसे हुआ? जन्नत से किसे हुक्म सफ़र हुआ? तो वो थे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। Option number A is the right answer. इंसान की Hijrat का सिलसिला कहाँ से शुरू होता है? तो जन्नत से शुरू होता है। हम लोग पहली Hijrat कर चुके हैं जो कि जन्नत से सरज़मीन तक का है, तो ऑप्शन नंबर डी, ये भी मैं आप लोग को पढ़ाई थी। सारा क्वेश्चन ये Objective यहाँ तक कंप्लीट हो गया, ज़्यादा Objective नहीं था। अब आगे बढ़ते हैं क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में जो चैप्टर नंबर जो फोर था ना, उसका जितना भी टोटल सोल्यूशन कराई थी उसमें कुछ खास चैप्टर नंबर फाइव से भी क्वेश्चन Objective क्वेश्चन पूछ दिया था, तो कुछ उसमें पूछ दिया और कुछ इसमें, तो इसीलिए इसमें आज के इस वीडियो में ज़्यादा ऑब्जेक्टिव नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोग का सब्जेक्टिव क्वेश्चन, और वो भी नहीं तो वेरी शॉर्ट टाइप यानी कि मुख्तसर तरीन सवालात हैं। सबसे पहला सवाल है कि Hijrat का ताल्लुक किस सिन्फ़ अदब से है, तो वह है इंशाइया। बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है, तो खाना बदोश। हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है, तो इससे मुराद सारी ज़मीन हमारी है, सारा मुल्क हमारा है। हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब मैं आप लोगों को बताई थी, चैप्टर पढ़ा रही थी। तो आगे बढ़िए, बाद शुमाल और बर्फ़ानी हिसार के मानी क्या है। बाद शुमाल के मानी उत्तर की हवा और बर्फ़ानी हिसार के मानी बर्फ़ के तोंदों का घेरा, याद रखिएगा। बाद शुमाल का मानी होता है उत्तर की हवा और बर्फ़ानी हिसार का मतलब बर्फ़ के तोंदों का घेरा। सुरमाई तातीलात गुजारने के लिए कौन महव सफ़र रहती है, तो साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबियाँ। साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबियाँ जो है ना, वहाँ पर अगर क्लाइमेट चेंज होता है, उनके लिए क्लाइमेट प्रतिकूल हो जाता है ना, तो फिर वो उस जगह को छोड़कर चली जाती है और फिर नॉर्मल क्लाइमेट हो जाता है तो वापस वहाँ पर चली आती हैं। तो वही साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबियाँ जो है ना, वो महव सफ़र रहती हैं, सफ़र करती रहती हैं। किसके मुकाबले में मुहज़्ज़ब इंसान माज़ोर है, तो खाना बदोश के मामले में जो मुहज़्ज़ब इंसान यानी कि सभ्य इंसान है, कमज़ोर है खाना बदोश के मुकाबले में, याद रखना है। इंशाइया Hijrat में कितने मुल्कों का नाम आया है, उनका नाम लिखिए। तो इंशाइया जो Hijrat है इसमें तीन मुल्कों का नाम आया है, अरब, यूरोप और अमेरिका। ये क्वेश्चन पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में, ठीक है, और या फिर सब्जेक्टिव में दो नंबर वाला पूछ सकता है। मगरिब को किसकी अलामत कहा गया है, तो ग़ुलामी की अलामत, ग़ुलामी की निशानी कहा गया है। जन्नत से किसे हुक्म सफ़र हुआ, तो इब्ने आदम अलैहिस्सलाम को। और इंसान की आखिरी Hijrat कौन सी है, तो इंसान की आखिरी Hijrat मौत है। ये हो गया कंप्लीट। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है शॉर्ट टाइप यानी कि मुख्तसर सवालात। सबसे पहला सवाल कि खाना बदोशों के काफ़िले किस तरह सफ़र करते हैं, मुख्तसरन बयान कीजिए। खाना बदोश जो बंजारों के काफ़िले होते हैं वो किस तरह सफ़र करते हैं, बताइए। तो मैं आप लोगों को उस चैप्टर में बताई होंगी, अगर नहीं बता दे नहीं बताई हूँ उस चैप्टर में जब पढ़ा रही थी तो अभी बता दे रही हूँ कि खाना बदोश के जो काफ़िले होते हैं ना, उसमें जो खाना बदोश का जो सरदार होता है सबसे आगे चलता है और पीछे बाकी सभी लोग, और सभी इंसान के हाथ में जितने भी बंजारे रहते हैं ना, सभी के हाथ में कोई ना कोई एक चीज़ रहता ही है, कोई ना एक कोई ना कोई एक सामान रहता है और सबसे पीछे कुत्ते चल रहे होते हैं। तो इस तरह उनके काफ़िले जो है ना सफ़र करते हैं। देखिए यहाँ पर जवाब में लिखा हुआ भी है कि खाना बदोश के काफ़िले की सफ़र की मंजरकशी अहमद जमाल पाशा ने कुछ इस तरह से किया है कि बंजारों का एक ताज़ा दम काफ़िला सरगम सफ़र है। उनके खेमे और ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान खच्चों पर खच्चरों पर लदे हुए हैं, यानी कि उनके जितने भी सामान है ना सब खच्चरों पर लाद दिया गया है। किसी पर मासूम बच्चे खुशी से उछल कूद रहे थे तो किसी गद्दे पर बिल्लियों के सामने पिंजड़े में दुबका हुआ तोता बैठा था। आगे आगे बंजारों का सरदार सीना फैलाए बड़ी शान से चलता है और हर तरफ आंखें घुमा घुमा कर देखता जाता है। लड़कियों, औरतों और लड़कों के पीछे बंजारे मर्दों की सफ़े हैं। हर एक के हाथ में कोई ना कोई सामान ज़रूर है। किसी के हाथ में गाय की रस्सी तो किसी के हाथ में बकरी की डोरी। वही मैं आप लोग को बताई ही दी, तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल कि Hijrat इस्तेहकाम की अलामत है कैसे।
तो Hijrat इस्तेहकाम की अलामत इस तरह है कि Hijrat करने से आदमी तरह तरह के मुशाहदे और तजर्बात से दो चार होता है। इस तरह मुहाजिर की फ़िक्र में इस्तेहकाम पैदा होता है। Hijrat एक ऐसा फ़र्ज़ है जिसे आज नहीं तो कल सबको अदा करनी है। जो लोग अगर दुनिया में Hijrat करने के फ़राइज़ की अदायगी से किसी तरह चूक जाते हैं, फिर भी वो आखिरी Hijrat यानी कि मौत से नहीं बच सकते। वह मौत जिसे महमूद गज़नवी जैसे बादशाह को भी नहीं छोड़ा और एज़ाद जैसे ग़ुलाम को भी नहीं छोड़ा। अच्छे हालात और अच्छे मुस्तकबिल की तामीर के लिए Hijrat करने वाले इसीलिए पहाड़ों की चट्टानों में बसे बसेरा कर लेते हैं कि वहाँ वहाँ उन्हें फ़िक्री इस्तेहकाम का एहसास होता है। तो ये आप लोगों को आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं तीसरा सवाल कि खाना बदोश का खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार है कैसे? तो देखिए आंसर में लिखा हुआ है कि खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार इस तरह है कि उसका घर और ज़िंदगी का धंधा तो एक मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है। जिस तरह एक कुम्हार रोज़ाना अपने चाक से तरह तरह के बर्तन बनाता है, तोड़ता रहता है, इधर किसी बर्तन की शक्ल में ज़रा सी बिगड़ी फ़ौरन उसे तोड़ डाला और बना और बना बर्तन बना लिया। ठीक उसी तरह खाना बदोश भी <clears throat> खाना बदोश भी हैं कि उसके चाक से रोज़ाना तरह तरह के घरौंदे और धंधे बनते रहते हैं और इधर ज़रा सी मतलब ज़रा किसी ज़रा सी भी किसी तरह ज़िंदगी के खिलौने की शक्ल बिगड़ी, यानी कि कोई भी घर बना रहे हैं तो उसमें घर में थोड़ा सा आप बोल सकते हैं टूटा फूटा दिखाई देने लगा या फिर घर बिगड़ गया, शक्ल बिगड़ गई, और इधर उसने उसी मिट्टी के ढांचे में मिलाकर फिर नई मिट्टी सान लेता है। और इस तरह खाना बदोश की मिसाल एक कुम्हार के मानंद है। इस तरह एक कुम्हार जो होता है ना, कुम्हार, वो जब बर्तन बनाता है और चक्की पर मिट्टी की लोई को रखता है और बर्तन बनाता है तो थोड़ा सा भी बर्तन टेढ़ा हो जाता है तो फिर उसको उठाकर फिर से गूंदता है और तब फिर चक्की पर रखकर बनाता है। बिल्कुल उसी तरह ये जो खाना बदोश होते हैं वो अपना घर बनाते हैं और घर बनाने के दौरान ज़रा सी भी मतलब शक्ल बिगड़ जाती है, उनका घर बिगड़ जाता है थोड़ा सा भी, तो फिर उसको तोड़ देते हैं, उजाड़ देते हैं और फिर एक नए सिरे से बनाते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को आंसर यही लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चार नंबर सवाल कि साइबेरिया की मुर्गाबियाँ मौसम में सुरमा में Hijrat क्यों करती हैं? तो साइबेरिया की मुर्गाबियाँ मौसम में सुरमा में Hijrat इसलिए करती हैं कि उत्तर की ठंडी हवाओं की वजह से इस इलाके में बर्फ़ जमने लगती है, जो मुर्गाबियों के लिए नामुआफ़िक साबित होती है। देखिए साइबेरिया की जो मुर्गाबियाँ होती हैं ना, मौसमी मुर्गाबियाँ, वो Hijrat इसलिए करती हैं क्योंकि साइबेरिया में उत्तर की ठंडी हवाएं चलने लगती है और उस इलाके में बर्फ़ जमने लगती है, जो मुर्गाबियों मुर्गाबियों के लिए नामुआफ़िक साबित होती है। इधर शुमाली पहाड़ियों और पहाड़ों और वादियों पर जैसे ही बर्फ़ जमना शुरू होता है शुरू हुआ और यह मुर्गाबियाँ बाद शुमाल की बर्फ़ानी घेरों को तोड़कर जुनूब के जानिब उड़ जाती हैं और वह परिंदे बहार की तलाश में ख़ज़ा से टकराते हुए मुसलसल उड़ती रहती हैं और जब मौसम में सुरमा ख़त्म हो जाता है तो फिर अपने वतन साइबेरिया वापस आ जाती हैं और अपने अपने घरों में आबाद हो जाती हैं। देखिए जब ये बर्फ़ इलाके में, उस इलाके में यानी कि साइबेरिया में जमने लगता है, ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगती हैं, तो ये मुर्गाबियों के लिए नामुआफ़िक हो जाता है। तो मुर्गाबियाँ जो है ना उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह चली जाती हैं, यानी कि हिजरत कर जाती हैं। लेकिन जैसे ही साइबेरिया में क्लाइमेट फिर से पहले जैसा हो जाता है तो फिर वो वापस अपने वतन यानी कि साइबेरिया लौट आती हैं और अपने अपने घरों में आबाद हो जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा ने साइंसदानों को किस नज़र से देखा है, अपने लफ्ज़ों में बयान कीजिए। देखिए जवाब लिखा है कि अहमद जमाल पाशा ने साइंसदानों को एक नास्तिक और दहरिया के तौर पर देखा है। इसकी वजह यह है कि साइंस की बुनियाद मादी दलाइल पर कायम है, इसलिए साइंसदानों के यहाँ मज़हब और खुदा का कोई तसव्वुर नहीं है। जो साइंसदान होते हैं ना, साइंटिस्ट, वो किसी भी मज़हब, किसी भी धर्म पर विश्वास नहीं करते और ना ही किसी भगवान पर विश्वास करते हैं, ना ही किसी भगवान और खुदा को मानते हैं। साइंस जब अपनी तरक्की की इंतहा पर पहुंच जाता है और फितरत जब रूमानियत से मिल जाती है तो रूमानियत पर मादियत का गुलबा हो जाता है। लेकिन इस धरियत के बावजूद एक नास्तिक साइंसदान भी आखिरकार कलमा पढ़कर खुदा के वजूद पर ईमान ले आता है। बोला जा रहा है कि एक नास्तिक साइंटिस्ट जो किसी भी धर्म पर विश्वास नहीं करता है वो भी आखिरकार कलमा पढ़कर खुदा के वजूद पर ईमान ले आता है। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि तहज़ीब याफ्ता तहज़ीब याफ्ता इंसान ज़िंदगी और खाना बदोशी की ज़िंदगी का फ़र्क वाज़ह कीजिए। तहज़ीब याफ्ता इंसानी ज़िंदगी और खाना बदोशी की ज़िंदगी, तहज़ीब याफ्ता इंसानी ज़िंदगी और खाना बदोशी की ज़िंदगी के फ़र्क को वाज़ह करना है। आप लोग को फ़र्क बताना है इन दोनों में क्या फ़र्क है, क्योंकि ये तवील सवालात हैं, पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें से, तो आप लोग थोड़ा लंबा ही लिखेंगे और चाहे तो जितना लंबा ये लिखा गया है ना इतना लंबा भी लिख सकते हैं, नहीं तो इसको आप लोग खुद से ही शॉर्टकट कर सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि जितना लंबा ये लिखा है इतना ही लंबा आप लोग आंसर लिखेंगे, आप इसको छोटा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। देखिए जवाब देखते हैं। तहज़ीब याफ्ता इंसानी ज़िंदगी और खाना बदोशी की ज़िंदगी में हिजरत के लिहाज से तो बज़ाहिर कोई फ़र्क नहीं है, इसलिए कि हिजरत तो दोनों ही करते हैं। जो सभ्य इंसान होते हैं, जो समाज में रहने वाले इंसान होते हैं, वो भी हिजरत करते हैं और खाना बदोश भी हिजरत करते हैं, तो इसमें तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। अगर खाना बदोश एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते रहते हैं और मुहज़्ज़ब दुनिया का आदमी भी मुलाजमत या तजारत की वजह से एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। ठीक है, मुहज़्ज़ब इंसान भी यानी कि सभ्य इंसान भी एक जगह से दूसरी जगह जाते रहता है तजारत की वजह से, नहीं तो नौकरी मुलाजमत की वजह से। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हिजरत के तरीक़ेकार के लिहाज से खाना बदोश मुसलसल सफ़र में रहते हैं, अपना कहीं आशियाना नहीं बनाते हैं, जबकि मुहज़्ज़ब लोग आशियाना नहीं बनाते हैं, जबकि मुहज़्ज़ब लोग अपना एक मुस्तक़िल आशियाना रखते हैं और तलाश मुआश में एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं, फिर अपने आशियाने में वापस आ जाते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है ना कि जो खाना बदोश होते हैं वो हिजरत करते रहते हैं और वो अपना एक परमानेंट घर नहीं बनाते, अपना आशियाना नहीं बनाते हैं। लेकिन हम जो सभी इंसान होते हैं, समाज में रहने वाले इंसान, हम अपना एक आशियाना तैयार कर लेते हैं हमेशा के लिए और उसी आशियाना में रहते हैं और मुस्तकबिल के लिए जो है ना वही हमारा जो आशियाना रहता है ना वही हमारा घर रहता है, हम उसी में रहते हैं। और कोई काम की वजह से हम भले ही हिजरत करते हैं, दूसरी जगह जाते हैं, लेकिन फिर वापस हम लौट कर अपने आशियाने में आ जाते हैं, अपने घर में आ जाते हैं। फ़र्क बस इतना ही है, वही लिखा गया है। आप लोग अगर इतना भी लिखते हैं ना, थोड़ा सा और आगे लिख दीजिएगा, एक मिनट रुक जाइए। हाँ, लेकिन मानवीय एतबार से मुहज़्ज़ब इंसान और खाना बदोशी की ज़िंदगी में बड़ा फ़र्क है। इन खाना बदोशों के मुकाबले में एक मुहज़्ज़ब इंसान बहुत माजूर नज़र आता है। उसके ख्वाहिशात के परवाज़ की इंतहा एक मकान के हसूल तक महदूद है, जिसके लिए वह ज़िंदगी भर जदोजहद करता हुआ नज़र आता है, जिसे वह किसी तरह जोड़ तोड़ कर किसी न किसी तरह बना ही लेता है। फिर उस मकान से बकिया ज़िंदगी बकिया ज़िंदगी तुफ़ैली बैल की तरह एक मिनट चिमटा रहता है। अच्छा, चिमटा रहता है और आखिरकार उस दुनिया से चला जाता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इंसान जो होता है ना वो अपनी आधी ज़िंदगी पैसा कमा कर जदोजहद करके पूरा खून पसीना एक करके मकान बनाता है और मकान बनाने के बाद जो आधी ज़िंदगी बचा रहता है उसी मकान में रहता है, उसी घर में रहता है और उसी घर से चिमटा रहता है और आखिरकार वो इस दुनिया से चला जाता है। लेकिन ये जो खाना बदोश होते हैं ना, ये अपने घर को ही साथ में लेकर घूमते रहते हैं। तो ये आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर लिख देना है। आगे भी पढ़ दे रही हूँ। उसके बरखिलाफ़ एक खाना बदोश का घर और धंधा तो एक मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है, जिसे बच्चा तोड़ता और बनाता रहता है। खाना बदोश तो ज़िंदगी का कुम्हार है, मुसलसल वो अपना घर व धंधा बनाते और तोड़ता रहता है। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखते हैं। हिजरत इंसानी सृष्टि में कैसे दाखिल है, मुफस्सल जवाब कलमबंद कीजिए। यहाँ पर हिजरत जो है ना इंसान की फितरत में कैसे है, इंसानी सृष्टि में कैसे है, कैसे दाखिल है, ये आप लोगों को बताना है एकदम मुफस्सल, यानी कि लंबा चौड़ा आंसर आप लोगों को देना है। ठीक है, तो देखिए जवाब देख लेते हैं। हिजरत इंसानी ज़िंदगी और उसकी फितरत का हिस्सा है, इसलिए इंशाइया निगार का यह कहना है कहना है कि बिल्कुल सही है कि हिजरत इंसानी सृष्टि में दाखिल है। अगर हम इंसानी मुआशरे पर गौर करें तो पता चलेगा कि दुनिया का हर शख्स हिजरत करता है। यह अलग बात है कि मुख्तलिफ़ लोगों के हिजरत की नौईत अलग अलग होती है। कोई मुलाज़मत के लिए हिजरत करता है, कोई मुलाज़मत के तबादले के लिए हिजरत करता है, कोई तजारत के लिए हिजरत करता है, तो कोई तलाश मुआश में हिजरत करता है। बोल रहे हैं कि ये बात सही है कि ये जो हिजरत है ना वो इंसानी सिरश्त में दाखिल है, इंसान की फितरत में है, क्योंकि हर इंसान हिजरत करता है।
हाँ, ये बात अलग है कि मुख्तलिफ़ लोग यानी कि अलग अलग लोग जो है ना हिजरत की करने का उनका मकसद अलग अलग होता है। कोई इंसान मुलाजमत के लिए हिजरत करता है यानी कि नौकरी के लिए, कोई अपने मुलाजमत के तबादले के लिए यानी कि ट्रांसफ़र करवाने के लिए हिजरत करता है, तो कोई तजारत के लिए, कोई अपने तलाश मुआश के मतलब आप बोल सकते हैं पैसे के सिलसिले में, या फिर किसी वजह से हर इंसान हिजरत करते रहता है। हिजरत करने का मकसद अलग अलग होता है हर इंसान का, लेकिन हर इंसान हिजरत करते हैं। इंशाइया निगार के ज़रख़ेज़ ज़हन में तो हिजरत में बहुत सा खैर का पहलू जैसे इन, इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती, इस्तेहकाम और वसाअत तक नज़र आता है। आप एक मिनट रुक जाइए। एक ऐसी वसाअत जो ज़मीन के किनारों को समेट ले। अगर आप दुनिया के नुक्शा पर गौर से निगाह डालें तो आप नक्शा पर गौर से निगाह डालें तो आप बेशुमार इनफरादी और इज्तिमाई हिजरत के नुक्ते देखेंगे। हिजरत तो अक़वाम आलम और आबादियों की तारीख़ रही है की तारीख़ रही है। हिजरत अफराद का नोश्ता है। हिजरत एक मुसलसल अमल है जिसके बगैर मुहज़्ज़ब मुहज़्ज़ब दुनिया का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो इसी वजह से हिजरत जो है ना इंसान के शिरस्त में है, क्योंकि हर इंसान जो है ना हिजरत करता है और हम लोग पहले हिजरत कर चुके हैं। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं तीसरा सवाल, मगरिब की जानिब हिजरत करने वालों को आज़ाद पंछी को सोने के पिंजरे में कैद कर देने के मुतरादिफ क्यों कहा गया है? जवाब में लिखा है कि इंशाइया निगार ने मगरिब की जानिब हिजरत करने वाले को आज़ाद पंछी को सोने के पिंजरे में कैद कर देने के मुतरादिफ इसलिए करार दिया है कि मगरिब ग़ुलामी की अलामत है। मगरिब जो है ना पश्चिम, वो ग़ुलामी की निशानी है। अगर आप अरब ममालिक, यूरोप या अमेरिका में तलाश मुआश में मुक़द्दर आज़माई के लिए जाते हैं तो फिर समझ जाइए कि आपकी खाना बदोशी रंग ला रही है। अगर आप मुक़द्दर का सिकंदर बनकर कस्ब मुआश में कामयाब भी हो जाते हैं तो फिर भी आप डाल के टूटे पत्ते के मानंद है, जिसे खुद नहीं मालूम कि हवा का झोंका उसे कहाँ ले जाएगा। आप खुद कहाँ और आपका अहल व अयाल और दोस्त अहबाब कहाँ। आप जहाँ भी जाएंगे आपका खुशगवार माज़ी यादों की सवारी आपका ताक़ुब करता रहेगा। अगर आपने मगरिब की जानिब हिजरत कर लिया है तो फिर ग़ुलामी आपका मुक़द्दर है। देखिए यहाँ पर लंबा चौड़ा आंसर लिखा गया है और वैसे तो मैं आप लोगों को बताई थी कि मगरिब की जानिब हिजरत करने वाले को आज़ाद पंछी को सोने के पिंजरे में कैद करने के मुतादिफ क्यों कहा गया है। जब पढ़ा रही थी तो बता रही थी ना कि अगर पंछी आज़ाद पंछी है उसको सोने के पिंजरे में कैद कर दिया गया हो तो उस खुशी इस बात की है कि चलो उसके पास सोना का पिंजरा है, लेकिन दुख इस बात का है ना कि वो कैद तो है, पहले आज़ाद थी अब कैद हो चुकी है पंछी। बिल्कुल उसी तरह जो इंसान मगरिब के जानिब हिजरत करता है, अरब, सऊदी अरब, यूरोप, अमेरिका, ओमान, ईरान, इस तरह के देशों में मतलब मगरिब के जानिब हिजरत करता है तो वहाँ उस देश में जाने के बाद उसको सभी तरह की सुख शांति मिलती है, लेकिन एक तरह से उसके चारों तरफ बाउंड्री रहती है, एक रूल और रेगुलेशन लगाया जाता है, क्योंकि हम अपने देश में नहीं है दूसरे देश में गए हैं हिजरत करके, ठीक है ना। और वहाँ की वहाँ पर हमें पता भी नहीं रहता कि कौन सा हम कौन से जगह पर हैं, हमारे जो अपने लोग हैं वो कहाँ हैं, ठीक है ना। तो हम भले ही अच्छे मतलब हिजरत करके मगरिब के जानिब किसी दूसरे देश में चले जाते हैं, वहाँ पर सभी सुख सुविधाएँ मिलती है, लेकिन फिर भी हमें एक तरह से कैद खाने की तरह कैद कर दिया जाता है, ठीक है। हमारे चारों तरफ बाउंड्री होती है, एक नियम और कानून लगा होता है जिसे हम पार नहीं कर सकते, जिसे उस नियम और कानून को तोड़ नहीं सकते। लेकिन हम अपने देश में आज़ाद होते हैं, हम अपने मन, अपने देश में जो चाहे अपने मन से कर सकते हैं। लेकिन वही Hijrat करके मगरिब के जानिब अगर आप लोग जाते हैं तो वहाँ पर आपको नियम और कानून को फॉलो करना होगा, वहाँ पर आप सभी लोगों को नहीं जानते होंगे। तो ये सारा चीज़ आप लोगों को आंसर में लिख देना है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंशाइया किसे कहते हैं, वाज़ा कीजिए। सरसरी नज़र से देखा जाए तो पता चलता है कि इंशाइया मजमून की एक बदली हुई शक्ल है। इंशाइया को मजमून तो नहीं कह सकते, लेकिन मजमून की एक किस्म ज़रूर कह सकते हैं। अंग्रेज़ी में इंशाइया को ऐसे के ज़ुमरे में रखा जा सकता है। मौजूदा सूरत में इंशाइया के लिए फ़नी एतबार से कोई हद मुतय्यन करना भी मुश्किल काम है, अलबत्ता फ़नी नुक्ता नज़र से इसके मुख्तलिफ़ पहलुओं पर रोशनी ज़रूर डाला जा सकता है। इसलिए तारीख़ी एतबार से इंशाइया के मफ़हूम और हैयत में कई इनक़लाबी तब्दीलियाँ वाक़ई हुई हैं। दूसरी बात यह है कि हर इंशाइया मवाद और तकनीक के लिहाज से जुदागाना कैफ़ियत का हामिल है, ताहम अपने मतनू कैफ़ियत और इतला व इज़हार के मुख्तलिफ़ सांचों के लिहाज से इंशाइया में एक अलहदा सिन्फ़ और अदब की नक़ूश वाज़ेह तौर पर नज़र आते हैं, ठीक है। गैर रस्मी तरीक़ेकार इंशाइया को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है। इंशाइया निगार का मकसद सिर्फ चंद लम्हों के लिए ज़िंदगी की संजीदगी और गहमा गहमी से क़त नज़र करके अपने शख्सी रद्द अमल के इजहार से कारी को रोशनास कराना होता है। दरअसल इंशाइया निगार का गैर रस्मी तरीक़ेकार शगुफ्ता मोड़ शगुफ्ता मोड़ बतौर एक असनाफ़ी खूबी तंज़ व मज़ाह के अनासुर के आवेज़िश भी इंशाइया में होती है और इन अनासुर के इस्तेमाल से उसके हद फ़ासिल जैसे अमूर के वजाहत भी हो जाती है और इस इससे इंशाइया का एक ख़दोखाल भी मुतअय्यन हो जाता है। लंबा चौड़ा लिखा गया है, आप लोग लिख सकते हैं, शॉर्ट कट भी लिख सकते हैं छोटा करके। पाँच नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा की अदबी अहमियत पर रोशनी डाली है। जवाब देखिए, अहमद जमाल पाशा एक कुल अहमद जमाल पाशा की अदबी अहमियत पर रोशनी डालना है तो मतलब ये कहाँ कहाँ पढ़ाई की है और किस तरह से ये अपने इंशाइया को लिखते हैं, इन पे इनके अदबी अहमियत पर रोशनी डालना है, ठीक है। तो अहमद जमाल पाशा एक कुल वक्ती अदीब थे, तंज़ व ज़राफ़त उनका ख़ास मैदान था। अहमद जमाल पाशा का ख़ास मैदान था तंज़ व ज़राफ़त का, याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, जिसका एतराफ़ करते हुए गालिब अकेडमी ने उन्नीस सौ बयासी में ईस्वी का सागर सूरी गालिब अवार्ड अता किया, नहीं अता किया। तंज़ व ज़राफ़त से मुताल्लिक़ उनकी तसनीफ़ की तादाद पंद्रह है। देखिए यहाँ पर नहीं गलती से लिखा गया है। उन्नीस सौ बयासी में सागर सूरी अवार्ड जो है ना, बयासी नहीं उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी में सागर सूरी गालिब अवार्ड अहमद जमाल पाशा को मिला था। क्यों? क्योंकि उनका तंज़ व ज़राफ़त का ख़ास मैदान था, इसी वजह से। और तंज़ व ज़राफ़त से मुताल्लिक़ उनकी तसनीफ़ात की तादाद पंद्रह है, यानी कि तंज़ व ज़राफ़त से रिलेटेड जो है ना वो पंद्रह क्रिएशन, उनका पंद्रह क्रिएशन है, यानी कि पंद्रह किताबों को लिखे हैं, ठीक है। ज़ेर निसाब इंशाइया Hijrat अहमद जमाल पाशा की एक शाहकार तख्लीक है। इस इंशाइया के हवाले से अहमद जमाल पाशा की अदबी अहमियत वाज़ेह होती है। अहमद जमाल पाशा इंशाइया Hijrat के Hijrat की इब्तिदा बंजारों के एक किस्से से करती करते हैं जो शहर की आबादी से बाहर कुछ दिनों के लिए डेरा जमाए रहते हैं और मुसन्निफ़ के ज़हन में ख़यालों का एक जंगल तैयार कर देते हैं और इंशाइया निगार इस जंगल को तरतीब दे देता हुआ हमारे लिए गौर व फ़िक्र का सामान तैयार कर देता है। अहमद जमाल पाशा यूँ तो पूरे इंशाइये में पूरे इंशाइया में मनफी गोशों को ज़्यादा उभारते हैं, लेकिन संजीदा और मिजाज के साथ बाज़ मुस्बत बातें भी पेश करते हैं। इंशाइया के आखिरी पैराग्राफ में इंशाइया निगार Hijrat को आलमी यकजहती यकजहती का एक औज़ार बनाकर पेश करते हैं और आखिर आखिरी स्तर लिखते हुए पाशा यानी कि अहमद जमाल पाशा उसे फ़आलियत की अलामत बना देते हैं। बंजारों से अपनी बातों को इब्तिदा करके पाशा मुतवस्सित तबक़ा की कहानी के बयान में ख़ुद को असीर कर लिया है। ये लंबा चौड़ा लिख देना है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का क्वेश्चन ग्रामर से रिलेटेड। आप लोग के बुक में ग्रामर से क्वेश्चन पूछा गया है ना, उसी का आंसर। चलिए देखते हैं। दर्ज ज़ैल अल्फाज के मुतरादिफ़ात बताइए। यहाँ पर कुछ अल्फाज यानी कि लफ्ज़ दिए गए हैं और इनका मुतरादिफ़ लफ्ज़ बताना है, यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ बताना है। तो देखिए, बाद मतलब हवा होता है और हवा का मतलब यानी कि बाद का मुतरादिफ़ हवा। नरगा बोलिए या फिर हिसार बोलिए, बात एक ही है। तातील, फुर्सत, फ़ियाल और सरगम मुतहरक, हिसार यानी कि घेरा, यलगार, हमला, अग़यार, बेगाना, ये एक समान अर्थ रखने वाला शब्द है, ठीक है। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल अल्फाज के अज़दाद बताइए। ये अल्फाज दिए गए हैं और इनका अज़दाद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द बताना है। अबद का उल्टा अज़ल, इज्तिमाई का इनफरादी, सुरमा का गरमा, मगरिब का मशरिक, बहार का ख़िज़ा, हयात का मौत, इज़्ज़त का ज़िल्लत। ये हो गया। आगे बढ़ते हैं। कौसीन में दिए गए अल्फाज से खाली जगह को पूर कीजिए। यहाँ पर यहाँ पर कॉलम में दिया गया है लफ्ज़ और इन लफ्ज़ों से ये जितना भी खाली जगह है इनको भरना है। तो खाना बंजारो तो बंजारा तो इसके लिए क्या होगा, यहाँ पर रहेगा सदा, अलिफ में दे दिया गया है सदा रहेगा, ठीक है। बंजारा तो सदा सदा का खाना बदोश है। ज़माने के शिकारी भी उनकी यलगार, यहाँ पर यलगार नहीं रोक सकते, ठीक है। उनकी ख्वाहिशात का तो बस उनका ख्वा उनकी ख्वाहिशात का जिम में क्या रहेगा, लाल किला। उनकी ख्वाहिशात का लाल किला तो बस एक मकान हुआ करता है। इसीलिए कानून का आहंगी, एक मिनट यहाँ पर थोड़ा सा मिटक गया है, इसलिए कानून का आहनी, और यहाँ पर दाल में क्या दिया रहेगा, दाल में रहेगा शिकंजा, यहाँ पर शिकंजा रहेगा, ठीक है, शिकंजा। और फिर लास्ट में हे में रहेगा क्या, अग़यार, यहाँ पर अग़यार रहेगा। तो ये आप लोग को भर देना है। ये होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। ये जो नाइन नंबर क्वेश्चन है ना, ग्रामर से ही है। कॉलम अलिफ और कॉलम बे को तरतीब वार मिलाइए। अब यहाँ पर आप लोग को मिलाना है कॉलम ए से कॉलम बी में, ठीक है, यानी कि अलिफ से बी में मिलाना है। जहाँ बस्ती थी वहाँ ज़िंदगी का अब इन चारों एक एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों लाइन में से कौन सा इसका आगे का लाइन है? जहाँ बस्ती थी वहाँ ज़िंदगी का आगे क्या होगा? गर्दिश माह व साल में मसरूफ़ सफ़र है, ये भी नहीं होगा। चिम एक मिनट, चिमटा ज़िंदगी निचोड़ता रहता है, ये भी नहीं होगा। देखिए अब इसका आंसर देखते हैं। जहाँ बस्ती थी वहाँ ज़िंदगी का क्या होगा? एक ताज़ा दम काफिला सरगम सफ़र है, ये होगा इसका सही मिलान। ठीक है, बंजारों का सरदार बड़ी शान से सीना ताने चल रहा है, ये सही मिला दिया गया है। बस्तियों तक तफीली बैल की तरह चिमटा ज़िंदगी निचोड़ता रहता है, ये हो गया। ठीक है, ज़मीन और चांद अपने अपने मदार पर गर्दिश माह व साल में मसरूफ़ मसरूफ़ सफ़र है। इब्न आदम फिर जन्नत तक किसे कैसे पहुँचे जो उसकी आखिरी और मुस्तकिल अकामत गाह है, तो ये मिला दिया गया है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। दस नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल, एक मिनट रुक जाइए, हाँ दस नंबर सवाल देख लेते हैं कि दर्ज ज़ैल जमा अल्फाज को वाहिद में तब्दील कीजिए। यहाँ पर जमा लफ्ज़ यानी कि प्लूरल वर्ड दे दिया गया है, बहुवचन, और इसका एक वचन यानी कि सिंगुलर बनाना है। तो जुल्मात का वाहिद यानी कि एक वचन क्या होगा? जुल्मत। एहसासात, ये बहुवचन है यानी कि प्लूरल वर्ड है, इसका सिंगुलर क्या होगा? एहसास। आबादियों, ये क्या है? जमा है यानी कि प्लूरल है, इसका वाहिद हो जाएगा सिंगुलर आबादी। कुएं तो कुआं, ख्वाहिशात तो ख्वाहिश, मुतहरकात तो मुतहरक, नरगे तो नरका।
तो ये था चैप्टर नंबर फाइव का टोटल सोल्यूशन, सारा सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट करा दी। I hope लगभग क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता होगा, क्योंकि चैप्टर से ही सारा क्वेश्चन उठाया गया है और चैप्टर में आप लोग ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, तो लगभग क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से ही दे पाए होंगे। तो आज की इस वीडियो में चैप्टर फाइव का टोटल सोल्यूशन हो गया। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स को स्टार्ट करेंगे और उसको पढ़ेंगे और फिर उसके अगले वीडियो में चैप्टर नंबर सिक्स का सोल्यूशन होगा। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। और अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं, लाइक नहीं किए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को, तो ज़रूर कर लें। ये सारा चीज़ जो है ना फॉर्मेलिटी निभा लीजिए, शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। ठीक है, और चैनल पर नए आए हुए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।